नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India और आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। शुरुआत करेंगे खबरों की। पीलीभीत में घर से मजदूरी करने फार्म पर गए एक बुजुर्ग का शव नहर किनारे मिलने से हड़कंप मच गया है। सूचना के बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। घटना के बाद परिजनों ने हत्या का आरोप लगाया है। दरअसल मामला पूरनपुर थाना क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले गजरौला खास गांव का है, जहां के रहने वाले साठ वर्षीय रामचंद्र को तेजराम गांव के बाहर स्थित सुक्का के फार्म पर मंगलवार को मजदूरी करने गए थे। देर रात तक जब रामचंद्र घर वापस नहीं लौटे तो परिजनों ने उनकी तलाश शुरू की। काफी खोजबीन के बाद जब बुजुर्ग नहीं मिले तो पूरे मामले की सूचना पुलिस को भी दी गई। बुधवार सुबह एक बार फिर परिजन गांव के लोगों के साथ बुजुर्ग की तलाश में निकले। इस दौरान जटपुरा गांव से बहने वाली माइनर नहर के पास बुजुर्ग का शव पड़ा मिला, जिससे हड़कंप मच गया। घटना के बाद परिजनों द्वारा पूरे मामले की सूचना पूरनपुर थाना पुलिस को दी गई। मौके पर पहुंची पुलिस ने बुजुर्ग के शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। साथ ही साथ परिजनों का ये आरोप है कि हत्या कर कोई शव को यहाँ फेंका गया है। कल्याणपुर थाना क्षेत्र के अंतर्गत विश्वविद्यालय मेट्रो स्टेशन के नीचे नगर निगम की गाड़ी में भीषण आग लग गई। आग को लगता देख लोगों में दहशत का माहौल हो गया। मौके पर पहुंची कल्याणपुर पुलिस और दमकल की टीम ने कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया। नगर निगम की गाड़ी जलकर राख हो गई, मगर बड़ी बात यह है कि बड़ी घटना होते होते बची है। कल्याणपुर थाना क्षेत्र के विश्वविद्यालय के मेट्रो स्टेशन का ये पूरा मामला बताया जा रहा है। बाराबंकी कोतवाली टिकैत नगर के अंतर्गत ब्लॉक दरियाबाद ग्राम मझेला में राष्ट्रीय पत्नी विजयपाल सिंह के यहाँ करीब दो अज्ञात कारणों से आग लग गई, जिसमें लाखों की गृहस्थी जलकर राख हो गई है। राजपाल की पत्नी अपने जानवरों और घर की गृहस्थी सहित अपने नए घर पर बाहर रहती थी। घर करीब पाँच सौ मीटर की दूरी पर ग्राम मझेला में उसका पुराना मकान था, जहां पर वो रहती थी। उस समय अपने नए घर वाले से अपने गांव वाले घर को चली गई थी। उसी के बीच अज्ञात कारणों के चलते आग लग गई, जिसकी सूचना राजश्री को मिली। वो आनन फानन में अपने गांव से भागते हुए आई तो देखा तब तक उसके घर की गृहस्थी जलकर राख हो गई थी। इसकी तुरंत सूचना कोतवाली टिकैतनगर को दी गई। मौके पर आनन फानन में कोतवाली टिकैतनगर पुलिस पहुंची। इसकी सूचना फायर ब्रिगेड की टीम को दी गई, लेकिन फायर ब्रिगेड की टीम टाइम पर नहीं पहुंची। गांव वालों और थाना टिकैतनगर पुलिस कर्मियों द्वारा आग पर काबू पाया गया। आग बुझने के एक घंटे बाद भी फायर ब्रिगेड की टीम मौके पर नहीं पहुंच पाई थी।
आग लग गई है।
कैसे आग लग गई?
खाना बनाए ना, अपन खाना बना के चले आए, पता नहीं कैसे लग गई।
अच्छा, तो आपका कितना लगभग नुकसान हुआ है?
सारा सब बढ़ गया, कुछ नहीं बचा है।
आपको ये घटना के बारे में कैसे क्या है कि मतलब कोई लगाया है कि अपने आप अज्ञात कारण से लग गया?
अपने आप लग गई है।
झांसी में इन दिनों बढ़ रहे अपराधों में झांसी पुलिस अंकुश लगाने में नाकाम साबित हो रही है। वहीं क्षेत्र में हो रही आपराधिक घटनाओं से क्षेत्र के लोगों में डर का माहौल बना हुआ है। वहीं पुलिस द्वारा अभी तक खुलासा न कर पाने की वजह से महिलाओं ने मोर्चा खोल दिया है, जिसको लेकर दर्जनों महिलाओं ने पुलिस क्षेत्राधिकारी के माध्यम से वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक को ज्ञापन भेजकर कार्रवाई किए जाने और खुलासा न होने पर पुलिस को थाने में जाकर चूड़ियां पहनाने की चेतावनी तक दे डाली है।
अच्छा, कितनी घटनाएं हो चुकी हैं अभी तक?
कम से कम अभी अभी एक सप्ताह में तो दो लूटें हो चुकी हैं।
अच्छा।
समय भी ज्यादा नहीं लगता, आए दिन लूट लेते।
हाँ, अब क्या लोग बाग सुरक्षित नहीं है?
हाँ, नहीं है, बिल्कुल सुरक्षित नहीं है।
तो आपने क्या अपने ज्ञापन में क्या मांग रखी है?
अब तो हम हाँ सी ओ साहब से ये मांग रख रहे कि इन्हें जितने जल्दी हो, जो भी जो लूट कर रहे डाकू, इनको जल्दी जेल भेजो, और नहीं भेजते एक हफ्ता में तो महिलाएं गांवों से जाके, एक गांव से नहीं दस गांव से जाएंगे और जो टोरी फतेहपुर थाना क्षेत्र के एस ओ सिपाही जितने हैं, इनको चूड़ियां पहनाने का काम करेंगे।
बुलंदशहर के नगर गुलावटी में स्थित उच्च प्राथमिक विद्यालय की हाल ही में नवनियुक्त हुई तेज तर्रार प्रधानाचार्य सविता यादव ने चार्ज लेते ही स्कूल चलो अभियान के तहत बच्चों और उनके परिजनों को जागरूक करने के लिए एक रैली निकाली है। आयोजित रैली में बच्चों और स्कूल के प्रधानाचार्य सविता यादव सहित तमाम अध्यापक उपस्थित रहे। रैली का प्रमुख उद्देश्य बच्चों के स्कूल में निःशुल्क प्रवेश और अधिक से अधिक संख्या में बच्चों के नामांकन कराने को लेकर रहा। रैली के बाद प्रधानाचार्य ने एस एम सी की बैठक की है। बैठक के दौरान स्कूल सचिव सविता यादव ने समस्त स्टाफ को संचारी रोग अभियान के बारे में जानकारी देते हुए स्कूल में बच्चों के सर्वाधिक नामांकन कराने के निर्देश दिए हैं।
और उसके बाद हमने एस एम सी की बैठक का आयोजन किया। बैठक का मुद्दा था कि जितने भी बच्चे गली मोहल्ले में बिना पढ़े हुए हैं या जो बच्चा पढ़ना चाहता है उसका निःशुल्क प्रवेश दिलाएं। टाउन स्कूल गुलावठी में ज़्यादा से ज़्यादा नामांकन कराएं और संचारी रोग अभियान चलाया जा रहा है, जिसके तहत सभी को हमने अभिभावकों को जागरूक करने के लिए संपर्क किया। और हमारी एस एम सी की बैठक का मेन मुद्दा रहा ज़्यादा से ज़्यादा एडमिशन कराएं, नामांकन कराएं और बच्चों को नियमित विद्यालय भेजें।
झांसी के तहसील टहरौली के अंतर्गत आने वाले ग्राम सिलौरी के किसान मनोहर लाल के लगभग डेढ़ बीघा गेहूं की फसल में तार टूटकर गिर जाने से किसान की फसल जलकर राख हो गई। वहीं किसान ने आरोप लगाकर कहा है कि बिजली विभाग को कई बार तारों के बारे में शिकायत कर बताया कि ढीले तारों को सही करवाया जाए, लेकिन बिजली विभाग की लापरवाही की वजह से फसल बर्बाद हो गई है। तार अभी भी झूल रहे हैं। विद्युत लाइन की चपेट में आने से कभी भी कोई भी बड़ा हादसा हो सकता है। आग लगने की सूचना पर फायर ब्रिगेड और एक सौ बारह नंबर पर दी गई सूचना, लेकिन मौके पर कोई भी उपस्थित नहीं रहे, जिससे ग्रामीणों की मदद से आग पर काबू पाया गया।
बिजली वाले कहाँ?
बिजली बिजली वालों को बताया, कोई फोन नहीं उठाया है।
बिजली वालों को नहीं बताया? फोन नहीं उठाया उन्होंने,
हाँ, कोई फोन नहीं उठाया, न किसी ने सुनाई। सौ नंबर लगाया है, सौ नंबर भी आई है, थाने को किया, फायरिंग एक से वो पानी वाला फायरिंग वाला होता उसको भी लगा, उसने फोन नहीं उठाया, लगा नहीं है तो क्या करें साहब।
वो भी नहीं आए मौका पे।
वो भी नहीं आए मौके पे, कोई नहीं, सौ नंबर भी मौके पे आई ना थाने वाले। लेखपाल साहब को फ़ोन किया तो लेखपाल साहब ने नहीं फ़ोन उठाया, आए नहीं, लेखपाल साहब तक नहीं आए।
अलीगढ़ के थाना मडराक क्षेत्र अंतर्गत गांव सहारनपुर में दस दिनों के भीतर दो नाबालिग किशोरियों के अपहरण किए जाने का मामला सामने आया है। परिजनों का आरोप है कि घटना के बाद उन्होंने इलाका पुलिस से शिकायत की थी, लेकिन पुलिस द्वारा कोई कार्रवाई नहीं की जा रही। वहीं इस घटना के बाद दोनों किशोरियों के परिजन और दर्जनों ग्रामीण एस एस पी कार्यालय पहुंचे और एस एस पी कार्यालय से पहुंचकर मुलाकात की गुहार लगाते हुए नजर आए। जानकारी देते हुए किशोरी की मां पूरन देवी ने बताया कि आठ दिन पहले वो अपनी बेटी के साथ शौच करने के बाद अपने घर की ओर लौट रही थी। पीड़िता का कहना है कि जैसे ही वो घर की ओर लौट रही थी तभी मोटरसाइकिल पर सवार गांव के दो युवक पीड़िता को धक्का देकर किशोरी को मोटरसाइकिल पर बिठाकर जबरन अपने साथ ले गए। पीड़िता का कहना है कि घटना के बाद उन्होंने इलाका पुलिस को शिकायत की थी, लेकिन घटना को नौवां दिन है, लेकिन पुलिस द्वारा कोई कार्रवाई नहीं की गई, जिसके चलते एस एस पी साहब से शिकायत की गई है।
क्या थाने गए थे आप?
थाने गए सर, कोई गुमराह से कर रहे हैं और धमकी दई रात तो करो जा तो कर लो। अब बता हम सर का कर का कर ला के बताओ, कार्रवाई क्या करिए, कह दी कि तलाश करेंगे जाओ।
पुलिस कार्रवाई नहीं कर रही है। कब कब हुई है ये घटना?
ये कल दोपहर दो बजे की है।
कल की है।
हाँ
और ये दूसरी लड़की है वो गांव की है, वो भी वो भी गाँव की है, पड़ोसी पड़ोसी है।
हाँ, वो भी गांव की है। जिस लड़के ने पहले हुक्म दे दिया था कि एक और गायब होगी और फिर भी हुक्म दे रहे हैं कि हम एक और गायब करेंगे।
क्या नाम है आपका?
पूरन देवी सर, सहारनपुर में सर,
पूर्व में कहाँ रहती हैं आप? थाना कौन सा है?
मडराक का थाना।
अच्छा, ये बताइए कि क्या मामला है, किस मामले की शिकायत लेके आए हैं?
यही मामला है सर। का मैं टट्टी करने गई थी लड़की को ले लेकर और मोटरसाइकिल कारी सी थी और उस पर हाँ मेरे पा, पास थी सर, वो आगे आगे थी।
आपकी बच्ची आपके साथ थी? कितनी उम्र है बच्ची की?
मर्राक थाना क्षेत्र से सूचना प्राप्त हुई थी कि दो लड़कियों का अपहरण हो गया। इस सूचना में मुकदमा पंजीकृत करा दिया गया है। इसमें टीम गठित है। दोनों लड़कियों की लोकेशन काफ़ी साक्ष्य इसमें संकलित कर दिए गए हैं। जल्दी लड़कियों की बरामदगी सुनिश्चित कराई जाएगी।
बदायूं के मामला उसे थाना क्षेत्र के ग्राम अहमदनगर बछौरा में अज्ञात कारणों से भीषण आग लग गई। इस आग में छह लोग घायल हो गए हैं और सात पशुओं की जलकर मौत हो गई। कई पशु आग की चपेट में आकर गंभीर रूप से झुलस गए हैं। आग इतनी भयानक थी कि आग ने धीरे धीरे दर्जनों घरों को अपनी चपेट में ले लिया, जिससे घरों में रखा लाखों रुपए का सामान जलकर राख हो गया है, जिससे परिवार अब घर से बेघर हो गए हैं। एक तरफ महंगाई, दूसरी तरफ कुदरत का कहर, किसान हर तरफ से बर्बाद होता दिख रहा है। वहीं हल्का लेखपाल और स्थानीय पुलिस घटनास्थल पर पहुंचे हुए हैं, मौका मुआयना किया गया है।
गांव में आग लगी, बताया जाता है कि बिजली के तार से आग लगी हुई है, जिससे बहुत बड़ा नुकसान हुआ है। जानवर काफ़ी मरे हैं, काफ़ी अध मरे हैं। सरसों जली है, गेहूं जले हैं लोगों के, और चपेटें आई हैं। खाने पीने पहनने ओढ़ने को बैठने को कहीं भी कोई व्यवस्था लोगों को नहीं रही।
आप भी इसी गांव के रहने वाले हैं?
जी।
क्या नाम है आपके गांव का?
अहमदनगर बछेरा।
अच्छा अच्छा, तो कोई प्रशासनिक अधिकारी वगैरह, एस डी एम वगैरह कोई मौके पहुंचे नहीं पहुंचे अभी तक?
को, कोई नहीं पहुंचे हैं।
झांसी मोड़ थाना क्षेत्र के बमहौली गांव में एक झोपड़ी में अचानक भीषण आग लग गई। इस आग की चपेट में आने से डेढ़ साल की बच्ची की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि बच्ची को बचाने में पिता आग से झुलसकर घायल हो गया। मौके पर पहुंची पुलिस ने घायल पिता को अस्पताल में भर्ती करा दिया है। इस पूरे मामले की छानबीन की जा रही है।
ये अमरौली में आज़ाद नगर मोहल्ला है एक, इसमें ये बच्ची सो रही थी एक साल की। इसके माँ बाप फसल काटने के लिए गए थे तो किसी भी बस मतलब आग लगने का कोई कारण तो पता है नहीं, उसमें ये बच्ची जल के मर गई। उनका घर का सारा सामान भी और घर भी जल गया पूरा। एक वर्ष के लगभग, एक साल।
पौड़ी तहसील के अंतर्गत राजस्व क्षेत्र के गांव की नाबालिग लड़की से दुष्कर्म के आरोप में पैसे से एक वाहन चालक को गिरफ्तार किया गया है। क्षेत्र के रेवेन्यू इंस्पेक्टर सुदामा सिंह रावत ने बताया कि विकासखंड कोट के एक गांव की रहने वाली नाबालिग लड़की के पिता ने राजस्व पुलिस को तहरीर दी थी कि उनकी बेटी को एक व्यक्ति बहला फुसलाकर अपने साथ ले गया। आरोप है कि आरोपी ने उनकी बेटी के साथ जबरन शारीरिक शोषण करने के साथ ही किसी को न बताने का दबाव बताते हुए जान से मारने की धमकी दी है। राजस्व उप निरीक्षक देवरानी ने बताया कि नाबालिग लड़की को सकुशल बरामद कर आरोपी महेश कुमार को गिरफ्तार कर लिया गया है, जिसको कोर्ट में पेश करने की कार्रवाई की जा रही है। बताया जा रहा है कि आरोपी के खिलाफ दुष्कर्म की धारा, पॉक्सो एक्ट सहित विभिन्न धाराओं में मुकदमा भी दर्ज कर लिया गया है।
अंतर्गत राजस्व क्षेत्र में एक मामला प्रकाश में आया था कि एक नाबालिग लड़की को एक व्यक्ति जो महेश कुमार नाम का है, इसके द्वारा उसको भगाया गया और उसके साथ शारीरिक शोषण किया गया था, जिसमें मामले में मुकदमा पंजीकृत किया गया है। मुकदमा जो है धारा तीन सौ छिहत्तर, तीन सौ छियासठ क और, और पाँच सौ छः एवं तीन बटे चार पोक्सो एक्ट में किया गया है। मेडिकल परीक्षण से भी मेडिकल परीक्षण किया गया है लड़की का, और जिसमें भी उक्त मुकदमे की पुष्टि होती है।
उत्तराखंड में कांग्रेस पार्टी द्वारा दो हज़ार चौबीस लोकसभा चुनाव से पहले उत्तराखंड के सभी जिलों की नई कार्यकारिणी का गठन किया गया। हरिद्वार में बनी कार्यकारिणी के महानगर अध्यक्ष सतपाल ब्रह्मचारी सहित मंडल अध्यक्षों ने मां गंगा का पूजन किया और चुनाव में कांग्रेस की जीत हो सके इसके लिए मां गंगा से प्रार्थना भी की है।
ये आपके सामने है। हरिद्वार की जनता के लिए, हरिद्वार के लिए जो अच्छा होगा उसको करने की कोशिश करेंगे। बाईस साल जवाब दो, बाईस साल ये हमारा नारा रहेगा। जिस व्यक्ति को बाईस साल आपने दिए हो, प्रॉपर्टी, शराब, समैक, दारू और भी जो अनैतिक कार्य हैं, क्या क्या इस हरिद्वार में हो रहा है, उसकी लड़ाई लड़ने का और माँ गंगा की मर्यादा बनी रहे उसके लिए कांग्रेस काम करेगी।
देश के जूता उद्योग को गति देने के लिए संस्था Indian footwear component manufacturers association द्वारा footwear component exhibition shoe tech के चौवनवें और आगरा के आठवें संस्करण का दो दिवसीय आयोजन आज से होटल मधु रिजॉर्ट में किया जा रहा है। आपको बता दें कि शू कंपोनेंट इंडस्ट्री चीन को पछाड़कर आत्मनिर्भर बनने की राह पर निकल पड़ी है। जल्दी भारत में सभी शू कंपोनेंट बनाए जाएंगे। आगरा में चल रहे दो दिवसीय शू टेक दो हज़ार तेईस में देश की शू कंपोनेंट बनाने वाली कंपनियां आई हैं, जो एक दूसरे के साथ नई तकनीकियों को साझा करेंगी।
के माध्यम से हो, हमारी कंपोनेंट में गुणवत्ता कैसे बढ़े, कंपोनेंट की आपूर्ति कैसे हो और कंपोनेंट में आत्मनिर्भरता कैसे बने, सेल्फ रिलायंट कैसे बने, उसको देख करके वर्कशॉप ये हम चल रहा है। और इसको डोमेस्टिक इंडस्ट्री डोमेस्टिक इंडस्ट्री भी इसमें काफी जुड़ी है और मुझे लगता है कि हम इसको अभी परिवर्तित करने जा रहे हैं मीटर आगरा वन और मीटर आगरा टू। तो मीटर आगरा टू और वन जो हमारी अभी तक अक्टूबर में होती है, तो अप्रैल का एक समर फेयर और एक विंटर फेयर, और इसमें जूता भी प्रदर्शित होगा आगे आने वाले समय में, तो उसके साथ में ये शुरुआत की गई है। और मुझे लगता है कि सेल्फ रिलायंट बनने में गुणवत्ता बहुत जरूरी है, गुणवत्ता पर ही यहाँ मेजरली बात की जो फोकस किया जा रहा है।
पीलीभीत में भारतीय जनता पार्टी हिंदुस्तान पिछड़ा मोर्चा के राष्ट्रीय महासचिव गिरीश श्रीवास्तव ने एस पी को प्रार्थना पत्र देकर आम आदमी पार्टी के मुखिया अरविंद केजरीवाल और उत्तर प्रदेश पिछड़ा वर्ग मोर्चा के प्रांतीय अध्यक्ष ए के सिंह के विरुद्ध प्रधानमंत्री की छवि को धूमिल करने के संबंध में एक रिपोर्ट दर्ज करने की मांग की है। आरोप लगाया गया है कि प्रधानमंत्री की फर्जी डिग्री का मुद्दा उठाकर उनके उज्जवल छवि पर कीचड़ उछाला जा रहा है।
के अभी राष्ट्रीय महासचिव आए थे बरेली में दो दिन के दो दिन पहले, तो उन्होंने भी प्रधानमंत्री जी की डिग्री के ऊपर सवाल उठाया था, जबकि ऑलरेडी डिग्री जो है उनकी पड़ी हुई है, कोई भी देख सकता है। अब हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री जो कि पूरा विश्व सम्मान कर रहा है, भारत जो है पूरे विश्व पटल पर उन्होंने चमका दिया है, और उनकी जो चमक देख के ये जो है इस तरह की कर रहे हैं कि फर्जी डिग्री फर्जी डिग्री, इतना अच्छा देश चला रहे हैं, फर्जी डिग्री ये लेके विवाद कर। हम कार्यकर्ता हैं, छोटे कार्यकर्ता हैं, हमारे लिए जो है बहुत अच्छा नहीं लग रहा कि हमारे प्रधानमंत्री जी के लिए कोई ऐसा बोले, इसलिए मैंने पुलिस अधीक्षक के पास आके प्रार्थना पत्र दिया कि इस पर कानूनी कार्रवाई की जाए, अरविंद केजरीवाल जी के खिलाफ।
किसके खिलाफ प्रार्थना पत्र दिया? क्या कुछ कहा कप्तान साहब ने?
उन्होंने कहा ठीक है, कार्रवाई होगी।
कासगंज के सोरू कोतवाली इलाके के बाजार में एक व्यक्ति को जमीन पर गिराकर जूतों से मारने का वीडियो वायरल हो रहा है। इस वीडियो में सोरू कोतवाल में तैनात एक दारोगा इस व्यक्ति की पिटाई कर रहा है, लेकिन इस मारपीट की शुरुआत कैसे हुई इसका वीडियो अभी सामने नहीं आया है। दरअसल कासगंज जनपद के सोरू कस्बे के बाजार में होल्डरपुर का रहने वाले व्यक्ति हर रोज आकर व्यापारियों से सामान लेता है और पैसे मांगने पर उनके साथ अभद्रता करता है। सत्ताईस मार्च को जैसे ही व्यक्ति बाजार में आया और व्यापारी से सामान लिया और जब उसने पैसे मांगे तो उसके साथ बदसलूकी शुरू कर दी। व्यापारियों ने इस व्यक्ति की शिकायत सोरू कोतवाल पुलिस से की। व्यापारियों की शिकायत पर सोरू पुलिस का एक दारोगा मौके पर पहुंच गया। जब दारोगा इस व्यक्ति को डांट टपक कर पकड़ते हुए थाने ले जाने लगा तो इस व्यक्ति ने दारोगा जी को तमाचा जड़ दिया। दारोगा जी के बीच बचाव में स्थानीय लोग भी आए और इस दबंग कस्म के व्यक्ति की जमकर पिटाई कर दी। बुलंदशहर में भ्रमण के दौरान पशुधन और दुग्ध विकास मंत्री उत्तर प्रदेश धर्मपाल सिंह ने सिकंदराबाद तहसील के ग्राम बोखेड़ा में एक वृहद गौ संरक्षण केंद्र का औचक निरीक्षण कर जायजा लिया। जायजे के दौरान गौवंश आश्रय स्थल में घायल स्थिति में मिले एक बछड़े को लेकर मंत्री ने खासा नाराजगी जताई। कहा, निराश्रित गौवंश की नियमित रूप से उचित देखभाल होनी चाहिए। गौ स्वास्थ्य का परीक्षण संबंधित विकासखंड के पशु चिकित्सा अधिकारी द्वारा नियमित रूप से किया जाना चाहिए। मंत्री ने मौके पर ही पशु चिकित्सक को बुलाकर लताड़ लगाते हुए घायल बछड़े की मरहम पट्टी कराई है। और इसी के साथ फिलहाल खबरों में इतना ही। आप बने रहिए News World India के साथ।